रेती घाटों पर रेती उत्खनन पर पूरी तरह पाबंदी होने के बावजूद भी अवैध उत्खनन कर साहुली रेत घाट से रेत चोरी की जा रही थी। महसूल विभाग का दल इतवार को दोपहर कनान नदी के तट पर साहोली घाट में कार्रवाई करते हुए एक पोकलेन मशीन जब्त की।
इस मशीन का इस्तेमाल रेती उत्खनन करने के लिए किया जा रहा था। इस तरह की जानकारी महसूल विभाग की ओर से प्राप्त हुई। साहोली घाट से अवैध तरीके से रेत चोरी कर उसे बाहर गांव भेजकर बेचा जाने की जानकारी तहसीलदार प्रशांत सांगड़े को मिली। जानकारी मिलते ही तहसीलदार प्रशांत सांगड़े दल बल के साथ इतवार की दोपहर साहोली घाट पर पहुंचे, जहां पर तलाशी लेने पर रेती घाट में एक पोकलेन मशीन छिपी हुई दिखाई दी। जैसी अधिकारियों को देख चालक वहां से फरार होने में कामयाब रहा। तत्काल पोकलेन मशीन को जब्त किया गया। इस घटना की जानकारी तहसीलदार प्रशांत सांगड़े ने पारशिवनी पुलिस निरीक्षक राहुल सोनवाने को दी। तुरंत पुलिस निरीक्षक राहुल सोनवाने अपने दल बल के साथ साहोली घाट पर पहुंचे। वहां की मशीन को जब्त करते हुए कार्रवाई की गई। महसूल विभाग के कर्मचारियों की शिकायत पर अज्ञात आरोपी के ऊपर पारशिवनी पुलिस विभाग में शिकायत दर्ज की। शिकायत की तर्ज पर पुलिस ने अज्ञात आरोपी के खिलाफ महाराष्ट्र जमीन महसूल संहिता उन्नीस सौ सड़सठ के कलम 48 ए एवं सी के तहत मामला दर्ज कर कलम तीन सौ उन्यासी मामला दाखिल किया गया है। आगे की जांच पारशिवनी पुलिस कर रही है। तहसीलदार प्रशांत सांगड़े साहोली घाट पर पोकलेन की मदद से रेत की निकासी कर उसे बाहर बेचे जाने की जानकारी प्राप्त हुई थी। जानकारी के आधार पर साहोली घाट पर जांच करने पर वहां एक पोकलेन मशीन दिखाई दी। जैसे ही पोकलेन मशीन को जब्त करने के लिए गए तभी वहां से चालक फरार हो गया। पुलिस विभाग के कर्मचारियों को घटनास्थल पर बुलाकर मशीन को जब्त कर तहसील कार्यालय लाया गया। इस चोरी की शिकायत पुलिस में दर्ज कराई गई है। गौरव पनवेलकर सोशल मीडिया प्रमुख शिवसेना अवैध तरीके से उत्खनन कर रेत चुराई जा रही है, जो कि यह रास्ता डब्ल्यूसीएल सिंगोरी के अंतर्गत आता है, इसलिए यहां से रेत चोरी होना आम बात नहीं है। फिर भी इस रास्ते से रेत चुरा कर ले जाना यह एक मिलीभगत हो सकती है, इसलिए इस घटना की जांच होना जरूरी है। इसलिए तहसीलदार, थानेदार, एसडीओ और विधायक को पत्र के द्वारा इस घटना की जांच करने की मांग की गई है। जो भी दोषी हो उस पर कार्रवाई करना जरूरी है। इस तरह की मांग निवेदन देकर की गई है।
काल रविवार दिनांक पंचवीस सप्टेंबर दोन हजार बावीस रोजी साहोली गावाजवळ रे रेती चोरी होत असल्याचे आम्हाला गुप्त सूत्रांकडून कळाले. त्यानुसार पोलीस प्रशासन आणि महसूल प्रशासन यांनी संयुक्त कारवाई करत त्या ठिकाणी एक पोकलेन मशीन जप्त केलेली आहे.
पारशिवनी से BCN news के लिए रुपेश खंडारे की रिपोर्ट।